नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, नींद किसको प्यारी नहीं होती। नींद जैसे प्यारी चीज इस दुनिया में शायद ही कोई और हो। अच्छी नींद पाने के लिए लोग दवाइयों का सेवन भी करते हैं। हर व्यक्ति को कम से कम दिन में आठ घंटे की नींद जरूर लेनी चाहिए। अगर हमारी नींद पूरी ना हो तो पूरा दिन खराब हो जाता है। ना किसी काम में मन लगता है और ना किसी से ढंग से आप बात कर पाते हैं। इस चीज की वजह से इंसान चिड़चिड़ा बना रहता है और आलसी भी हो जाता है। दोस्तों, इसीलिए आज की इस खास वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं कि आप किन खास चीजों का सेवन करके और सोने का सही तरीका आखिर क्या होना चाहिए जिसकी वजह से आपको अच्छी नींद आए। सभी तो सोते वक्त कुछ अलग-अलग तरीकों की नींद लेते हैं। कुछ लोग तो शायद आपने यह कहते भी उनको सुना होगा कि अगर जगह बदल जाए या उनको तकिया ना मिले तो उनको नींद नहीं आती है। दोस्तों, गलत तरीके से सोने के कारण हमारे शरीर की मांसपेशियों और हड्डियों पर गलत प्रभाव पड़ता है। कभी उनमें तनाव, खिंचाव और दर्द की शिकायत भी होने लगती है और कई बार यह समस्या बनी रहती है। दोस्तों, अगर आप पेट के बल सोते हैं तो ध्यान दें कि यह पोजीशन आपके लीवर और पाचन पर बुरा प्रभाव डालता है। साथ ही इस तरीके से सोने की वजह से आपके हृदय की नसें भी ब्लॉक हो जाती हैं। दोस्तों, कुछ लोग शरीर को मोड़कर सोना पसंद करते हैं और कहते हैं कि उनको इस तरीके से सोने से काफी आराम मिलता है, पर जो लोग इस तरह से सोते हैं उन लोगों में आत्मविश्वास की कमी होती है। वह अपनी बात रखने में काफी झिझक महसूस करते हैं और ऐसे लोग किसी भी बात को लेकर बिना बात के भयभीत भी हो जाते हैं, यानी कि डरने लगते हैं। पीठ के बल जो लोग सोते हैं उनके साथ अक्सर देखा गया है कि उनको सांस के साथ-साथ आवाज और वाइब्रेशन की समस्या भी रहती है। जब कोई पीठ के बल सोता है तो जीभ पीछे की ओर लटक जाती है और इसकी वजह से उन्हें बोलने में भी तकलीफ होती है। तो दोस्तों, आपको इन सारी करवटों में नहीं सोना है। अगर आपको हमारी ये खास जानकारी अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इसे ज्यादा से ज्यादा शेयर भी कीजिए। धन्यवाद।